नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का प्रोफिशिएंसी एजुकेशन वर्ल्ड में। दोस्तों, आज हम लोग करेंगे टाइम एंड वर्क की क्लास नंबर चार। इससे पहले तीन क्लासें हो चुकी हैं, जिसमें हम लोगों ने तेईस क्वेश्चन तक पढ़ लिए हैं। तो आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे क्वेश्चन चौबीस से लेकर के क्वेश्चन नंबर उनतीस तक। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस से। ये रहा आप लोगों के सामने स्क्रीन पर। तो क्वेश्चन में कहता है कि बारह लोग किसी काम को बारह दिनों में कर सकते हैं। यदि छः लोग छः दिन काम करने के आ, काम करके छोड़ देते हैं तो काम को ख़त्म करने में अतिरिक्त कितने दिन लगेंगे? तो देखिए यहाँ पर हम लोगों को थोड़ा सा एक आइडिया और लगाना पड़ेगा। पहले तो क्या था, जो इन्फॉर्मेशन हमको दी गई थी हम लोगों ने उनको डायरेक्ट ही पुट कर लिया था, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा देखना पड़ेगा क्वेश्चन में कह क्या रहा है। देखिए यहाँ पे कहता है कि बारह लोग किसी काम को बारह दिनों में ख़त्म कर सकते हैं, यदि छः लोग छः दिन काम करके काम छोड़ दें। तो यहाँ से सोचते हैं कि मान लेते हैं एक टाइम पीरियड है ऐसे जिसमें टोटली टाइम पीरियड है बारह दिनों का, बारह दिन का, और इसमें छः दिनों तक तो काम हो गया। ये वाला छः दिन थे, ये वाला काम निपट चुका है, क्योंकि इन्होंने कहा है कि यदि छः लोग छः दिन काम करके काम छोड़ दें, ठीक है। और यानी कि यहाँ पर ऐसा है कि शुरुआत में लगे हैं बारह आदमी, ठीक है। जैसे शुरुआत में कहा है ना बारह लोग किसी काम को करते हैं, ये बारह आदमी जो है इन छः दिनों तक इन्होंने काम किया। उसके बाद जब छः दिन निपट गए, यहाँ पर छः दिन कंप्लीट हो गए, तो इसके बाद यहाँ से छः आदमी जो है वो चले गए। अब हमारे पास कितने आदमी रह गए? छः। अब जो ये वाला काम है, ये काम ये जो कितने दिनों का था, बारह दिन में जो काम निपट सकता था, अब ये वाला जो काम बचा है ये बचा है छः दिन का काम, ठीक है। और ये जो छः दिन का काम बचा है, इस काम को भी अगर बारह ही आदमी काम पे लगते, बारह आदमी काम पे लगते, तो ये काम कितने दिनों में निपट जाता? छः दिनों में। मैं एक बार दोबारा से इस बात को क्लियर करना चाहूँगा कि जैसे शुरुआत में कहा है इसने कि यदि बारह आदमी काम पर लगे तो वो बारह दिनों में काम को कंप्लीट कर सकते हैं। यानी कि अगर शुरू में ही बारह आदमी थे, पहले दिन से लेकर के अंतिम दिन तक बारह ही आदमी काम पर लगे रहेंगे तो काम बारह दिनों में निपट जाएगा। लेकिन ये कहता है कि बारह आदमी ने छः दिन तो काम किया, यानी कि जो काम था वो छः दिनों का तो निपट गया। अब जो बाकी काम बचा है वो बारह आदमियों का काम बचा है छः दिनों का, ठीक है। तो अब हम लिख सकते हैं कि जिस काम को बारह आदमी छः दिन में कर सकते हैं, अब वही काम ये कहता है अब छः आदमी रह गए, ठीक है। पहले तो बारह आदमी थे, छः आदमी अब चले गए, तो अब कितने रह गए? छः आदमी। तो छः आदमी उस काम को कितने दिनों में समाप्त करेंगे? तो छः से छः कैंसिल हो जाएगा, तो कितने दिन लगेंगे अब की बार उनको? बारह दिन लग जाएंगे। बस ये वाला क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त, ठीक है। क्वेश्चन नंबर, इसका जो ऑप्शन हो गया वो ऑप्शन नंबर बी हो गया। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये रहा क्वेश्चन नंबर 25 आप लोगों के सामने। इसमें कहता है कि एक ठेकेदार को 16 दिनों में एक सड़क बनाने का ठेका दिया गया। 20 मजदूरों के साथ 12 दिन केवल पाँच बटा आठ सड़क ही बन पाई। निर्धारित समय से काम पूरा करने के लिए कितने अतिरिक्त मजदूरों की आवश्यकता होगी? देखिए इस क्वेश्चन में आप ये देखिए कि ठेकेदार ने टाइम कितना लिया है। उसने कहा है कि 16 दिनों में एक सड़क बनाने का उसको दिया गया है ठेका, तो टोटल जो उसका टाइम पीरियड जो था वो 16 दिन का था। मैं इसको थोड़ा इस तरह से रिप्रेजेंट करता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। आपको एग्जाम में इस तरह करने की ज़रूरत नहीं है, या अभी आपको टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा ये तो, तो थोड़ा एक समझने के लिए मैं इस तरह से थोड़ा डायग्राम तैयार कर रहा हूँ। मान लेते हैं कि टोटल दिन है ये सोलह दिन, ठीक है, ये हो गए सोलह दिन। एक सड़क बनाने का उसने ले लिया ठेका, ठीक है, तो बीस मजदूरों के साथ काम पर लगा है। कितने आदमी काम पर लगाए भाई इसने? बीस मजदूर काम पर लगाए, बीस मजदूर काम पर लगा लिए। तो अब ये कहता है कि पाँच बटा आठ काम ही कंप्लीट हो पाया कितने दिनों में? बारह दिनों में। तो जैसे मान लो यहाँ पे ये बारह दिनों का टाइम पीरियड कंप्लीट हो गया, ये यहाँ से यहाँ तक का मैं मान लेता हूँ कि बारह दिन कंप्लीट हो गए। इन बारह दिनों के अंदर इन्होंने क्या किया, पाँच बटा आठ ही सड़क बनाई, यानी कि यहाँ तक जो काम निपटा है पाँच बटा आठ काम निपट गया। अब यहाँ पर जो पाँच बटा आठ है, इसमें आप ये समझना कि मान लेते हैं कि पाँच बटा आठ जो है टोटल वर्क कितना मानते हैं अभी हम, टोटल वर्क मानते हैं हम वन, ठीक है, तो टोटल वर्क हो गया वन। तो वन में से पाँच बटा आठ अगर आप घटाएंगे तो बचा हुआ काम कितना रह गया, तीन बटा आठ, यानी कि यहाँ पे जो काम बच गया ये कितना रहेगा, तीन बटा आठ काम। यानी कि ऐसा मान सकते हैं कि टोटल आठ यूनिट काम करना था, उसमें से पाँच यूनिट काम निपट चुका है। तो अब टोटल आठ यूनिट में से कितना काम बाकी रह गया, तीन काम रह गया, क्योंकि आठ में से पाँच तो निपट गया, तो बाकी कितना रह गया, तीन काम रह गया है। तो पाँच बटा आठ तो काम निपट गया। अब हम इस पे लगाते हैं वही वाला फॉर्मूला जो हम लोगों ने पहले सीखा है कि मैन वन इंटू में टाइम वन अपॉन में वर्क वन वाला, ठीक है, work one is equal to man two into में टाइम टू अपॉन में वर्क टू। अब देखो ये कहता है कि बीस मजदूर थे, लिख दिया भाई बीस मजदूर, कितना टाइम लिया इन लोगों ने, बारह दिन लिए, ठीक है ना, कहता है बारह दिनों में कितना काम निपटाया, पाँच बटा आठ काम निपटा दिया, ठीक है। और अब कहता है कि निर्धारित समय से काम पूरा करने के लिए कितने अतिरिक्त मजदूरों की आवश्यकता होगी। मजदूर ही निकालने हैं हम लोगों को, तो मजदूर का मतलब यहाँ पे मैन निकालने हैं, तो कितने आदमी लगाएं निर्धारित समय में। निर्धारित समय का मतलब सोलह दिनों में काम होना था, बारह दिन बीत चुके हैं, अब हमारे पास कितने दिन है काम करने के लिए, ठीक है, सोलह में से बारह गए तो चार दिन अभी हमारे पास बाकी है। तो अब हमको जो पूरा काम निपटा के देना है वो सिर्फ चार ही दिनों में निपटाना है, ताकि काम निर्धारित समय से हो जाए। तो पाँच बटा आठ काम हो गया, बस कितना गया भाई, तीन बटे आठ। अब आप चाहें तो इस आठ को यहाँ से काट ही सकते हैं, क्योंकि पलटेगा तो ऐसे भी जाएगा, ऊपर जाने के बाद तो कटेगा ही, तो ये कट गया। तो इससे अब बाकी जो चीज़ें हैं उसको काट लेते हैं। तो पाँच से काटेंगे, पाँच चौके बीस, बारह चौके अड़तालीस, सॉरी यहाँ पे चार से चार भी कैंसिल हो जाएगा, तो बच गए सिर्फ ये बारह तीन छत्तीस। तो मैन की आवश्यकता कितनी हो जाएगी, तो मैन रिक्वायर्ड हो जाएंगे छत्तीस या थर्टी सिक्स। अब छत्तीस जो है टोटल व्यक्ति चाहिए हमको, छत्तीस आदमी चार दिनों में इस काम को यानी कि तीन बटा आठ काम को निपटा देंगे। लेकिन इसमें हमसे ये नहीं पूछा गया कि भाई कितने आदमी चाहिए, इसने ये पूछा है कितने अतिरिक्त आदमी चाहिए, ठीक है। तो छत्तीस आदमियों की रिक्वायरमेंट है, हमारे पास ऑलरेडी है कितने, बीस। जब बीस है तो एक्स्ट्रा और कितने मंगवाएं, तो एक्स्ट्रा मंगवा लो भाई और सोलह व्यक्ति, तो सोलह व्यक्तियों की हमको और रिक्वायरमेंट हो जाएगी। ऑप्शन नंबर डी हो गया इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उम्मीद करता हूँ आपको ये वाला क्वेश्चन समझ में आया होगा। इसी के आधारित और भी मैं क्वेश्चन करवाता हूँ, यानी कि इसी पैटर्न पर बेस्ड हैं। तो आज की क्लास जो है इसी पैटर्न पर रहेगी या इसी प्रकार के क्वेश्चन के लिए रहेगी। तो चलिए मैं इसको रब करता हूँ और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो लीजिए ये रहा क्वेश्चन नंबर 26 आप लोगों के सामने। कहता है कि एक कंपनी ने 150 दिन में किसी काम को पूरा करने के लिए 200 कामगारों को नियुक्त किया। यदि 50 दिन में केवल एक चौथाई काम पूरा हुआ हो तो पूरे काम को समय पर पूरा करने के लिए कितने अतिरिक्त कामगार लगाने पड़ेंगे? बिल्कुल सेम पिछले वाले क्वेश्चन की तरह ही है, बस इसमें समझिए कंपनी ने कितने दिनों के लिए ठेका लिया है भाई? डेढ़ सौ दिनों के लिए, ठीक है। तो डेढ़ सौ दिन मैं कर लेता हूँ थोड़ा कि डेढ़ सौ दिन के लिए इसने ठेका लिया है और 200 कामगारों को काम पे लगाया है। टोटल व्यक्ति लगे 200, मैं लिख देता हूँ 200 आदमी काम पर लगे हैं। यदि 50 दिन में केवल एक चौथाई काम, यानी कि यहाँ पे जो 50 दिन है, ये 50 दिन जो बीत गए इसमें एक बटा चार कंप्लीट हुआ है, तो बाकी कितने दिन बच गए हमारे पास? 100 दिन बच गए। और कहता है कि एक चौथाई काम यहाँ पे पूरा हो गया, तो अब यानी चार में से एक यूनिट काम पूरा हो गया, तो रह कितना गया? चार में से तीन यूनिट काम रह गया होगा, चार में से एक हो गया तो चार में से वही तीन बाकी रह गया। तो कहता है समय पर पूरा करने के लिए कितने अतिरिक्त कामगार लगाने पड़ेंगे? तो बना लेते हैं वही equation, man one into time one upon में work one is equal to man two into time two upon में वर्क टू। तो मैन वन कितने हैं हमारे पास? दो सौ आदमी। तो दो सौ आदमी पचास दिनों में किसी काम का एक बटा चार भाग कंप्लीट करते हैं। तो अब कितने आदमी सौ दिनों में, क्योंकि बचे हुए दिन हमारे पास सौ ही रह गए, टोटल डेढ़ सौ दिन का ठेका था, पचास दिन हो ही चुके हैं, अब बाकी रह गए सौ दिन। तो कितने आदमी सौ दिनों में बचा हुआ काम करते हैं? तो बचा हुआ काम कितना है? तीन बटा चार। तो तीन बटा चार, चार से चार कैंसिल हो जाएगा, तो बाकी सौ से ये दो जीरो कैंसिल, तो पचास दूनी सौ यहाँ पे हो जाएगा, तीन इधर से तो तीन सौ हो जाएगा। तो मैंने कितनी ज़रूरत है हमको? तीन सौ की। तो तीन सौ आदमी की हमको रिक्वायरमेंट है। ऑलरेडी हमारे पास कितने हैं? दो सौ। तो जब दो सौ हमारे पास है तो अतिरिक्त पूछा गया है, तो अतिरिक्त हमको सौ आदमी और लगाने पड़ेंगे अतिरिक्त। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। तो लीजिए ये रहा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन आप लोगों के सामने। इसमें कहता है कि एक ठेकेदार बानवे दिनों में किसी काम को पूरा करने का ठेका लेता है और वह इसके 110 दिनों, 110 लोगों को काम पर लगाता है। 48 दिनों के बाद वह पाता है कि उसने तीन बटा पाँच भाग काम को ख़त्म कर दिया है। ठीक है, तो काम का समय पर ख़त्म करने के लिए वह कितने लोगों को काम से हटा सकता है। तो देखिए यहाँ पर कंडीशन ये है कि लोगों को अब काम से हटाना है, यानी कि पहले क्या था कि जो टाइम था, उस बचे हुए टाइम में उस काम को कंप्लीट करने में हम लोगों को ज़्यादा आदमियों की आवश्यकता पड़ती थी। यानी कि जितने लोग हमारे पास लगे हुए हैं काम पे, उनसे ज़्यादा आदमियों के हम लोगों को उस निर्धारित समय में काम करने के लिए आवश्यकता होती थी। लेकिन इस क्वेश्चन में क्या है कि जितने लोग हमारे, जितने व्यक्ति हमारे पास हैं अभी काम कर रहे हैं, अब उनसे कम लोगों की उसको आवश्यकता होगी निर्धारित समय में काम को कंप्लीट करने के लिए, तो लोगों को काम से हटा देंगे। बस सेम ही क्वेश्चन है, कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है, बस थोड़ा सा करते हैं इसको फिर से कि एक ठेकेदार बानवे दिनों में किसी काम को करने का ठेका लेता है, वह इसके लिए 110 लोगों को काम पर लगाता है। कितने आदमी काम पर लगे हैं? 110 आदमी। 110 आदमी जो है वो 48 दिनों के बाद पाता है, यानी कि 48 दिनों तक इन लोगों ने काम किया। 110 आदमी ने 48 दिनों तक काम किया और जो काम कंप्लीट हुआ है वो तीन बटा पाँच भाग कंप्लीट हो गया, यानी तीन बटा पाँच भाग इन लोगों ने कंप्लीट कर दिया। तो बाकी कहता है क्या है, अब कितने आदमियों की ज़रूरत पड़ेगी, अब आदमी निकाल लेते हैं यहाँ पर, ताकि निर्धारित समय में, निर्धारित समय का मतलब बानवे दिन तो उसने ठेका लिया था, बानवे दिनों का उसने लिया था ठेका, इसमें से अड़तालीस दिन हम लोग घटा लेते हैं तो हो जाएगा अपने पास चौवालीस दिन। ठीक है, तो अब हो जाएगा कि चौवालीस दिनों में बचे हुए दिन तो चौवालीस रह गए, बानवे दिन का ठेका लिया था, अड़तालीस दिन तो काम कर लिया, तो चौवालीस दिन जो बच गए उसमें आ, कितने आदमी काम करके इस काम को निपटा देंगे। तो चौवालीस दिनों में काम कितना करना है भाई, पाँच में से तीन काम हो गया तो बच कितना गया, दो बटा पाँच काम बच गया। तो बस काट लेते हैं अब, पाँच से पाँच कैंसिल, हाँ तीन से एक काट लेते हैं यहाँ पे, तीन कम तीन, तीन छिक अट्ठारह, और उसके बाद सीधा एक ग्यारह से काट देते हैं, ग्यारह एक कम ग्यारह और ग्यारह चौक चौवालीस, और चार से ये भी कट जाएगा, चार चौक सोलह। तो लीजिए जो कुछ कटता था हम लोगों ने काट लिया। अब देखते हैं हमारे पास बचा क्या क्या है। यहाँ पर बचा है दस, यहाँ पे बचा है चार और इधर बचा है दो, यानी कि दस चौके चालीस, चालीस दूना अस्सी, यानी कि मैन की जो वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, अस्सी। यानी कि इस काम को टाइम पर निपटाने के लिए अब हम लोगों को कितने आदमियों की आवश्यकता है, मात्र अस्सी व्यक्तियों की। लेकिन हमारे पास काम पे है कितने व्यक्ति, एक सौ दस। तो एक सौ दस में से हम लोग जो है अस्सी घटा करके जो तीस बच जाएंगे तो उन लोगों को हम लोग काम से हटा सकते हैं। यानी कि इस काम को समय पर पूरा करने के लिए अब जो ठेकेदार है वो तीस आदमी को काम से हटा सकता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो गया इसका राइट आंसर। ठीक है, बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, कहता है कि एक काम को पाँच दिन में समाप्त करने के लिए कितने लोगों की जरूरत होगी यदि पंद्रह लोग एक बटा तीन भाग काम को सात दिनों में समाप्त करते हैं। बिल्कुल ईजी सा क्वेश्चन है। ये कहता है कि यदि पंद्रह लोग, पंद्रह लोग सात दिन में, ठीक है, सात दिनों में एक बटा तीन काम को कंप्लीट कर देते हैं। अब ये कहता है कि एक काम को पाँच दिनों में समाप्त करने के लिए कितने दिनों में समाप्त करना है, पाँच दिनों में समाप्त करने के लिए कितने लोगों की जरूरत होगी यदि पंद्रह लोग एक बटा तीन भाग काम को सात दिनों में समाप्त करते हैं। तो यहाँ पर यह है कि यहाँ पर बचे हुए काम की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर यह कह रहा है कि पूरे काम की बात, तो ठीक है, तो पूरा काम तो एक ही होता है अपने आप में, तो पूरे काम जो है वो कंप्लीट करने में कितने दिन लगेंगे। तो यहाँ पर सॉरी देखते हैं कि जी पाँच दिन में समाप्त करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर लोगों की आवश्यकता है, तो यहाँ पर मैन देखेंगे तो मैन कितने चाहिए हमको, पाँच दिन तो दिए गए हैं, तो ये तीन जो है पलट के ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो इसको यहाँ से ख़त्म करता हूँ मैं, तीन को पलटा करके ले जाता हूँ भाई ऊपर, इसको काटते हैं, पाँच से कट जाएगा, पाँच तीन पंद्रह, तो तीन तीन नौ, नौ होते तिरसठ। तो कितने आदमियों की आवश्यकता होगी, तिरसठ आदमियों की। तो ऑप्शन नंबर बी हो गया इसका आंसर। तो चलिए बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो लीजिए ये रहा क्वेश्चन नंबर 29, आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो देखते हैं, कहता है कि एक ठेकेदार ने 40 दिन में सड़क बनाने का ठेका लिया और इसी कार्य के लिए उसने 25 पुरुषों को काम पर लगाया। 24 दिनों के बाद उसने पाया कि केवल एक बटा तीन सड़क बन पाई, यानी कि यहाँ पे कहता है कि 25 पुरुषों को काम पर लगाया। या सीधी सी बात है, 25 आदमियों ने चौबीस दिन तक काम किया है। 25 आदमियों ने 24 दिन तक काम करने के बाद क्या किया है, एक बटा तीन सड़क बना दी। यहाँ पे लिख देते हैं एक बटा तीन सड़क जो है बन गई भाई। तो चार दिन पहले काम खत्म करने के लिए कितने अतिरिक्त पुरुषों को काम पे लगाना पड़ेगा। अब उसने अब चार दिन पहले काम खत्म करना है, ठीक है। उसने कितने दिनों में ठेका लिया भाई, चालीस दिन में। तो चालीस में से चौबीस दिन तो बीत गए, तो बच कितने गए भाई, सोलह दिन। अब ये कहता है काम कितने दिन पहले निपटाना है, चार दिन पहले। तो चार दिन और घटाओ, तो अपने पास काम करने के लिए कितने दिन बचे, सिर्फ बारह दिन। तो अब हमको क्या करना है, जो काम निपटाना है मात्र बारह दिनों में निपटाना है। और कितना काम निपटाना है भाई, एक बटा तीन तो हो गया, ठीक है, तीन में से एक काम हो गया, तो बच कितना गया, तीन में से दो काम, यानी दो बटा तीन लिख देंगे। तो दो बटा तीन काम जो है निपटाने के लिए अब हम लोगों को कितने आदमियों की आवश्यकता होगी, यहाँ मैं लिख देता हूँ मैन, क्योंकि हमको हमको यहाँ पे क्या निकालना है भाई, आदमी निकालने हैं। तो आदमी निकालने हैं तो लिख देता हूँ मैन, तो तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा इधर, बाकी दो से बारह भी काट सकते हैं आप, दो छः के बारह, छः से एक कट जाएगा, छः चौक चौबीस, तो पच्चीस चौके सौ। तो कितने आदमियों की रिक्वायरमेंट हो गई, सौ आदमियों की। तो हमको चाहिए कितने आदमी, सौ आदमी। लेकिन ये कहता है कि कितने अतिरिक्त पुरुष काम पर लगाने होंगे। तो हमारे पास ऑलरेडी कितने व्यक्ति लगे हैं अभी काम पर, पच्चीस, पच्चीस हैं और सौ की हमको रिक्वायरमेंट है, तो हम लोग कितने और आदमी काम पे चाहिएंगे, पिचहत्तर आदमियों को और बुला लो, ठीक है। तो पचहत्तर आदमी की और रिक्वायरमेंट होगी, तो ये पचहत्तर आदमी अतिरिक्त लगाने पड़ेंगे। तो चलिए उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वाले क्वेश्चन समझ में आए होंगे। आज हम लोगों ने एक टाइप देखी, इससे नेक्स्ट वाली जो वीडियो होगी इसमें time and Work के ही जो है दूसरी टाइप के क्वेश्चन हम लोग सीखेंगे। तो आज की इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार।